Hello guys and welcome back to Shikha classes. ये एडिटिंग पे फोर्थ वीडियो है और इसके पहले मैंने थ्री वीडियोस बनाए, एक इंट्रोडक्टरी वीडियो भी बनाया है, तो अगर आपने वो नहीं देखा हो तो वो जाके देख लीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसमें क्या है कि मैंने जो पैराग्राफ लिया है उसमें सिक्स एरर्स हैं, जिसको हम A B C D E F इसमें हम मेंशन करेंगे। तो जब भी आपका एडिटिंग आएगा तो उसमें दो कॉलम्स होंगे, एक एरर का और एक करेक्शन का। तो आपको दोनों ही लिखना होगा, जो गलत है वो भी लिखना होगा और जो आपने करेक्ट आप समझते हैं कि अच्छा ये गलत है, इसके जगह पर ये करेक्ट होना चाहिए, तो आपको वो भी लिखना होगा। और दोनों के लिए हाफ ऑफ मार्क्स होते हैं, मतलब कि अगर आपने गलती पहचान ली और करेक्शन भी उसका सही किया तो आपको वन मार्क्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपने गलती सही पहचानी, करेक्ट नहीं किया सही, तो आपको हाफ मार्क्स ही मिलेगा। First line is a king reached a ashram. A king reached a ashram होगा, आश्रम के साथ तो एन होना चाहिए, सो यहाँ पे ये एरर है। So a king reached an ashram. A sadhu is watering some plants, तो ये तो रॉन्ग होगा क्योंकि अभी हमने देखा कि यहाँ पास्ट टेंस में ये पैराग्राफ है। So a sadhu was watering some plants, वो सही होगा, यानी कि this is is wrong and यहाँ पर होना चाहिए was. A sadhu was watering some plants, मतलब जब वो राजा आश्रम पहुंचता है, एक आश्रम पहुंचता है, तब एक साधु जो है वो कुछ पौधों पर पानी दे रहा है। The sadhu saw that the king was tired, यहाँ पे फुल स्टॉप है। क्या है कि अब द साधु सही, क्योंकि हमने साधु का जिक्र एक बार कर दिया, असाधु लिखा और साधु का जिक्र हो चुका। अब उसी साधु के बारे में चूंकि बात हो रही है इसलिए द साधु यूज हुआ है। The sadhu saw that the king was, यहाँ पे टायर नहीं टायर्ड होना चाहिए क्योंकि ये पैसिव वॉइस है और हम जानते हैं कि पैसिव वॉइस में हमेशा पास्ट टेंस यूज होता है। द किंग वॉज टायर्ड न कि tired. He ran up to the king और गेव हिम सम फ्रूट्स, तो नहीं, यहाँ पर हिंदी वाला और होगा, इंग्लिश वाला और नहीं होगा। हिंदी वाला और यानी इंग्लिश में एंड। वो जो साधु थे वो दौड़ के राजे, राजा के पास गए एंड यहाँ पे ये और जो है वो गलत है, so this is an error and and जो है वो सही होगा। और उन्होंने उसको कुछ फ्रूट्स दिए, and gave him some fruits. On that time नहीं होता है, एट दैट टाइम होता है, इसलिए यहाँ पे ऑन गलत है, यहाँ पे होना चाहिए at. At that time a wounded man कैसे होगा, जब एक घायल, वुंडेड मीन्स घायल, तो मैन नहीं ना होगा तो मैन होगा, क्योंकि एक है तो ये तो प्लूरल होता है मैन जो है, तो यहाँ पर होना चाहिए एम ए एन मैन। एक घायल आदमी उसी वक्त आश्रम में लाया गया। सो गाइज होप आपको ये सब कुछ समझ आ गया हो। और आगे जब मैं और भी इस पे क्वेश्चंस अपलोड करूं तो आप एक काम कर सकते हैं, आप पहले बिना मेरे सॉल्यूशन के खुद से बना के ट्राई कर लिया कीजिए और फिर तब ऑन करके आप चेक कर लिया कीजिए कि आपने जो बनाया वो सही था या नहीं। तो इस तरह से आपको समझ में भी आ जाएगा, आपकी खुद की भी प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि जो ग्रामर सेक्शन होता है it's just about practice.
So guys, hope you liked it. Then don't forget to hit the like button, share this video with your friends. और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बगल के बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और अगर आपको साइंस में 10th क्लास में कोई डाउट्स है तो मेरा एक साइंस का भी चैनल है, science made easy with Swarnshikha, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से भी जा सकते हैं या फिर आप यूट्यूब में खुद से सर्च भी कर सकते हैं। See you in the next video with a new topic, with some new practice exercises. Till then, keep smiling, have wonderful days and keep on practicing for the exam, because practice and practice makes a man perfect. Thank you.